प्रश्न तीन, निम्नलिखित में गुणांक ज्ञात करें। प्रश्न तीन का पहला है माइनस तीन एक्स स्क्वायर बाई में एक्स का, तो क्या कह रहा है कि निम्नलिखित में गुणांक ज्ञात करें, यानी माइनस तीन एक्स स्क्वायर बाई में एक्स का गुणांक इसमें क्या है, तो इसका उत्तर हम क्या लिखेंगे, तो माइनस तीन एक्स स्क्वायर बाई में एक्स का गुणांक, तो एक्स के साथ क्या गुना हो रहा है, तो इसका उत्तर होगा माइनस तीन एक्स बाई। देखिए माइनस तीन एक्स बाई में एक्स को गुना करेंगे तो क्या आ जाएगा, माइनस तीन एक्स स्क्वायर बाई, तो माइनस तीन एक्स स्क्वायर बाई में एक्स का गुणांक होगा माइनस तीन एक्स बाई, क्योंकि एक्स का गुणांक आ रहा है तो यहाँ पे क्या है, एक्स स्क्वायर है, ठीक है, एक्स का वर्ग है, तो एक्स का वर्ग मतलब क्या होता है, एक्स गुना एक्स, तो एक्स का गुणांक क्या हो गया, माइनस तीन एक्स बाई, यानी एक्स को छोड़ करके बाकी सबको लिख लेना है। तो माइनस तीन एक्स स्क्वायर बाई में एक्स को छोड़ देंगे तो क्या बचेगा, माइनस तीन एक्स बाई बचेगा, क्योंकि एक्स का घात दो है तो एक्स निकल गया, तो क्या बचा, माइनस तीन एक्स बाई, यानी माइनस तीन एक्स बाई माइनस तीन एक्स स्क्वायर बाई में एक्स का गुणांक है, क्योंकि एक्स और इसको गुना करेंगे तो क्या आ जाएगा, माइनस तीन एक्स स्क्वायर बाई, तो इसका उत्तर क्या होगा, माइनस तीन एक्स बाई। दूसरा, दूसरा में है माइनस पच्चीस एक्स बाई जेड में एक्स का, किसका, एक्स का, तो इसका उत्तर क्या होगा, माइनस पच्चीस एक्स बाई जेड में एक्स का गुणांक, तो देखिए माइनस पच्चीस एक्स बाई जेड में एक्स का गुणांक, तो एक्स को छोड़कर बाकी सबको लिख लेना है, तो इसका उत्तर हो गया माइनस पच्चीस बाई जेड। तो एक्स का गुणांक क्या हो गया, माइनस पच्चीस एक्स माइनस पच्चीस बाई जेड। देखिए इसमें एक्स है, माइनस पच्चीस एक्स बाई जेड है, तो एक्स का गुणांक, तो एक्स के साथ क्या क्या गुना हो रहा है, माइनस पच्चीस बाई जेड गुना हो रहा है एक्स के साथ, ठीक है, तो एक्स को छोड़कर जो है उसको लिख लेंगे। तो माइनस पच्चीस बाई जेड में एक्स को गुना करेंगे तो क्या आ जाएगा, माइनस पच्चीस एक्स बाई जेड, तो इसका उत्तर हो गया माइनस पच्चीस बाई जेड। तीसरा, तीसरा है एक सौ बत्तीस बटा पाँच X square by Q Z में एक्स स्क्वायर बाई का, तो एक सौ पैंतीस बटा पाँच x square by Q Z में एक्स स्क्वायर बाई का गुणांक ज्ञात करना है। तो एक सौ पैंतीस बटा पाँच, एक सौ, माफ़ कीजिएगा यहाँ पे एक सौ पैंतीस नहीं एक सौ बत्तीस है, ठीक है, गलती से हम एक सौ पैंतीस लिख दिए थे यहाँ पे, तो एक सौ बत्तीस बटा पाँच है प्रश्न में, एक सौ बत्तीस बटा पाँच x square by Q Z में एक्स स्क्वायर बाई का गुणांक। तो एक्स स्क्वायर बाई को छोड़ करके बाकी सबको लिख लेना है, क्योंकि इसका गुणांक कह रहा है एक्स स्क्वायर बाई का, तो एक्स स्क्वायर बाई को छोड़ करके बाकी सबको लिख लेंगे। तो देखिए एक सौ बत्तीस बटा पाँच सबसे पहले लिख लेंगे। अब एक्स स्क्वायर यहाँ पे है और एक्स स्क्वायर यहाँ भी है, तो एक्स स्क्वायर तो निकल गया, ठीक है, तो एक्स स्क्वायर को नहीं लिखेंगे अब। अब यहाँ बाई है, यहाँ पे बाई का घात तीन है, यहाँ देखिए बाई है, यहाँ बाई का घात तीन है, तो कितना बचा, बाई का घात दो, तो यहाँ लिख लेंगे बाई का घात दो और जेड। एक सौ बत्तीस बटा पाँच x square by Q Z में एक्स स्क्वायर बाई का गुणांक क्या होगा, एक सौ बत्तीस बटा पाँच बाई स्क्वायर जेड, एक सौ बत्तीस बटा पाँच बाई स्क्वायर जेड। तो एक्स स्क्वायर बाई का गुणांक यानी एक्स स्क्वायर बाई के साथ क्या क्या गुना हो रहा है ये पूछ रहा है। तो देखिए एक्स स्क्वायर, तो एक्स स्क्वायर यहाँ है तो इसको छोड़ देंगे और बाई क्यू में बाई निकाल देंगे तो क्या बचेगा, बाई का घात दो। तो एक्स स्क्वायर बाई को छोड़कर बाकी सबको लिख लेंगे, क्योंकि एक सौ बत्तीस बटा पाँच बाई स्क्वायर जेड को एक्स स्क्वायर बाई के साथ गुना करेंगे तो क्या आ जाएगा, एक सौ बत्तीस बटा पाँच x square by Q Z. तो इसका उत्तर होगा एक सौ बत्तीस बटा पाँच बाई स्क्वायर जेड। चौथा सत्रह एक्स स्क्वायर, चौथा प्रश्न है सत्रह एक्स स्क्वायर बाई क्यू में एक्स स्क्वायर का, सत्रह एक्स स्क्वायर बाई क्यू में एक्स स्क्वायर का गुणांक कह रहा है। तो एक्स स्क्वायर के साथ क्या क्या गुना हो रहा है ये हम देखेंगे, क्योंकि एक्स स्क्वायर का गुणांक लिखना है। तो एक्स स्क्वायर के साथ क्या क्या गुना हो रहा है, सत्रह बाई क्यू, सत्रह बाई क्यू, सत्रह एक्स स्क्वायर बाई क्यू में एक्स स्क्वायर का गुणांक है सत्रह बाई क्यू, क्योंकि सत्रह बाई क्यू और एक्स स्क्वायर को गुना करेंगे तो क्या आ जाएगा, सत्रह एक्स स्क्वायर बाई क्यू।
पांचवा प्रश्न, आठ एक्स बाई स्क्वायर जेड में बाई स्क्वायर का, आठ एक्स बाई स्क्वायर जेड में बाई स्क्वायर का गुणांक क्या होगा? तो आठ एक्स बाई स्क्वायर जेड में बाई स्क्वायर का गुणांक, तो देखिए बाई स्क्वायर के साथ क्या क्या गुना हो रहा है, आठ एक्स जेड, तो बस इसको लिख लेंगे आठ एक्स जेड। बाई स्क्वायर का गुणांक यानी बाई स्क्वायर के साथ जो भी गुना हो रहा है उसको लिख लेंगे। तो अब क्या होगा, आठ एक्स जेड और बाई स्क्वायर को गुना करेंगे तो आ जाएगा आठ एक्स वाई स्क्वायर जेड, आठ एक्स वाई स्क्वायर जेड, ठीक है। तो आठ एक्स वाई स्क्वायर जेड में बाई स्क्वायर का गुणांक होगा आठ एक्स जेड।